हेलो बच्चों, आज हम आप लोगों को वसंत भाग एक जो क्लास सिक्स के NCERT की पुस्तक है उसका लेसन नंबर वन, जिसका नाम है vah chidiya jo, यह एक कविता है जो केदारनाथ अग्रवाल द्वारा लिखी गई है। आज हम आप लोगों को इस कविता के भावार्थ के बारे में समझाएंगे। Woh chidiya jo, चलिए अब हम आगे भावार्थ को जानते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो ये है आपकी कविता। यहाँ पे एक चिड़िया की बात की जा रही है जो कैसी है, आप इस लाइन में देख सकते हैं, जो कैसी है, नीले पंखों वाली मैं हूँ। वह चिड़िया नीले पंखों वाली है और वो छोटी है या बड़ी, यहाँ पे आपको इस लाइन में बताया जा रहा है कि वह छोटी संतोषी चिड़िया, मतलब वह छोटी सी नीले पंखों वाली चिड़िया है। यहाँ पे जिस चिड़िया की बात कर रही है वो बहुत ही छोटी है और उसके पंख नीले हैं। तो चलिए अब समझते हैं। अब यहाँ पे वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने, अब जुंडी का मतलब क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे हम आप लोगों को इसके शब्द अर्थ लिख दिए हैं, यहाँ देख सकते हैं। जुंडी का मतलब होता है जौ बाजरे की बालियां, जो जौ और बाजरे की बालियां होती हैं, दाने होते हैं जिसमें दूध भरे हुए होते हैं, उन्हें ही जुंडी कहा जाता है। रुचि, रुचि का मतलब होता है किसी चीज की चाह हो या पसंद हो, उसे रुचि कहते हैं। रुचि का मतलब यही होता है। तीस रस से खा लेती है। रस, अब रस का मतलब क्या होता है, रस का मीनिंग होता है यहाँ पे स्वाद। रस का अर्थ क्या है, स्वाद। फिर वह छोटी संतोषी, अब संतोषी, संतोषी का अर्थ क्या होगा, संतोषी का अर्थ है धीरज रखने वाली, धैर्य रखने वाली, धीरज रखने वाली, ठीक है, वो बहुत ही धैर्य और धीरज रखने वाली चिड़िया है। और नीले पंखों वाली आपको हमने बताया। और मुझे अन्न से बहुत प्यार है। अन्न का मतलब है अनाज, दाने, जिसे क्या बोलते हैं, अन्न कहा जाता है। तो अब हम लोग इसका भावार्थ को समझेंगे कि एक छोटी सी कैसी चिड़िया है। कवि इसमें क्या बता रहे हैं, क्या व्याख्या कर रहे हैं कि कवि ने एक नीले पंखों वाली छोटी सी संतोषी चिड़िया का उल्लेख किया है। किसके उल्लेख किया है, एक नीले पंखों वाली छोटी सी संतोषी, संतोषी मतलब धीरज और धैर्य रखने वाली एक चिड़िया के बारे में बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं कि उसे किससे बहुत प्यार है, उसे अन्न से, मतलब अनाज से बहुत प्यार है।
और वह बहुत ही संतोषी है। संतोषी मतलब मैंने आपको ऊपर बताया है, धीरज रखने वाली या धैर्य रखने वाली वो चिड़िया है जो दूध से भरे हुए जो ज्वार के दाने होते हैं, ठीक है, ज्वार और बाजरों की जो बालियां होती है जो दूध से भरी होती होती है, उन्हें बहुत ही रुचि से मतलब बहुत ही पसंद करती हैं, अर्थात मन से और रस लेकर मतलब उसका स्वाद लेकर खाती हैं। क्यों? क्योंकि उस चिड़िया को अन्न से बहुत प्यार है। आपके पहले पैराग्राफ में कवि यही कह रहे हैं कि एक नीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया है जो बहुत ही संतोषी है, धैर्य है, उसे अन्न से बहुत प्यार है और वो जो दूध से भरे हुए ज्वार के दाने हैं उन्हें बहुत रुचि से अर्थात बहुत ही मन से रस लेकर मतलब स्वाद लेकर खाती है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट स्टेंजा में, ठीक है। दूसरा फिर कह रहा है वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उलेड़ कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। फिर से वही बात बोलना है कि वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, अब यहाँ कंठ का मतलब क्या है, ये जो कंठ है इसका अर्थ होता है गला, ठीक है, चिड़िया का गला खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर। अब वन, वन का मतलब जंगल, मतलब एक जंगल है जो बहुत ही पुराना है, बहुत ही घना है, उसके खातिर वो क्या कर रही है, कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा के खातिर क्या कर रही है, रस उड़ेड़ कर गा लेती है। रस उड़ेड़ कर का मतलब क्या होता है कि सुमधुर स्वर में, उसका जो स्वर है वो बहुत ही मीठा है, सुमधुर स्वर में वो गा रही है। वह छोटी सी मुंह बोली चिड़िया। अब मुंह बोली का मतलब क्या होता है, मुंह बोली का होता है चिर परिचित, जान पहचान। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। अब यहाँ पे उसको किससे प्यार के बारे में बताया जा रहा है, विजन से। विजन का मतलब होता है एकांत होना या फिर सुनसान जो वन होते हैं वहां पे उन्हें विजन कहते हैं। तो अब इसकी व्याख्या के बारे में जानते हैं कि कवि इस पैराग्राफ में क्या बता रहे हैं। तो कवि इस पैराग्राफ में यही बता रहे हैं कि इस नीले छोटी सी चिड़िया को उस वन से बहुत प्यार है, ठीक है, उस बूढ़े उस घने वन से बहुत प्यार है जो कंठ खोलकर अपने बूढ़े वन बाबा के लिए बहुत ही मीठे स्वर में और बहुत ही मधुर और सुरीला गीत गाती है। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, कवि कह रहे हैं कि छोटी सी नीली चिड़िया को उसके वन से बहुत प्यार है, उसके जंगलों से, वन मतलब जंगल, उसे अपने जंगलों से बहुत प्यार है। वो अपने कंठ को, अपने गला को खोलकर अपने बूढ़े वन बाबा के लिए बहुत ही मीठे से सुंदर से स्वर में और बहुत ही सुरीली आवाज में क्या कर रही है, गीत गा रही है।
वह नीले पंखों वाली चिड़िया कहती है, क्या कहती है नीले पंखों वाली चिड़िया? कि मीठे स्वर से मधुर गीत गाने वाली चिड़िया मैं ही हूँ। ये जो मीठे स्वर में जो मधुर गीत गा रही है ना चिड़िया, वो कौन है? वो मैं ही हूँ। और मुझे कहाँ रहना पसंद है? मुझे एकांत में, सुनसान जगह में रहना पसंद है। और उसे प्रकृति के साथ अकेले में इस गीत का आनंद लेना भी बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे बोला है ना कि पैराग्राफ में क्या कहा गया है आपको कि मुझे विजन से बहुत प्यार है, मतलब उसे सुनसान जगह, अकेले जगह से क्या है, बहुत प्यार है। ये हो गया दूसरे स्टेंजा का आपका भावार्थ। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेंजा की ओर की vah chidiya jo चोच मारकर, अब यहाँ पे चिड़िया क्या कर रही है, चोच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर। चढ़ी मतलब यहाँ पे चढ़ी का मतलब नदी का मतलब होता है उफनी हुई नदी, जल से भरी हुई। यहाँ पे देखिए चढ़ी नदी मतलब जल से भरी हुई या उफनती हुई नदी, ऊपर की तरफ उठती हुई जो नदी होती है उसको चढ़ी हुई नदी कहते हैं। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। अब जल का मोती ले जाती है, मोती का मतलब जल मतलब पानी, ठीक है, और टटोल कर मतलब खोज कर, खोज कर क्या करिए, वो पानी के मोती मतलब बूंदों को क्या कर रही है, ले जा रही है। जल का मोती, जल के पानी के बूंदों को ले जा रही है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया। अब यहाँ पे फिर से गर्बीली आ गया, तो गर्बीली का मतलब क्या है, गर्वीली, जो गर्व या अभिमान से भरी हुई है, मतलब उस चिड़िया में क्या है, पूरा गर्व और अभिमान भरा हुआ है। फिर से यही बात कहा जा रहा है कि नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। अब यहाँ पे उसको किससे प्यार है, नदी से प्यार है, ठीक है। हर एक पैराग्राफ में उसको किस चीज से प्यार है उसके बारे में बताया जा रहा है। किसी में उसे अकेला रहना पसंद है, कभी किसी में उसको नदी से प्यार है। तो चलिए अब इसकी व्याख्या को समझते हैं। यहाँ पे कवि कहना चाहते हैं कि जो नीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया है, जो स्वयं पर बहुत गर्व करती है, स्वयं पर मतलब जो खुद पर बहुत गर्व करती है, बहुत प्राउड फील करती है, हम्म, और वो उफनती नदी में बड़े साहस के साथ जाकर मोती जैसे जल के बूंदों को अपने चोंच में भर लेती है। क्या कर रही है वो, साहस के साथ उफनते, कितना भी पानी उफनता हुआ नदी हो, बहता हुआ तेजी से नदी हो, वो डरती नहीं है, उसके पास बहुत साहस है। और वो उड़ते हुए जाती है और जल के बूंदों को अपने चोंच में भर लेती है और अपनी प्यास को क्या कर लेती है, वो बुझा लेती है उस जल के बूंदों को पीकर। और वो किससे प्यार करती है, वो नदी से बहुत प्यार करती है। तो ये था आपका तीसरा स्टेंजा का भावार्थ। तो यहाँ पे तीन में चिड़ियों के नीले कंठ वाली चिड़िया के बारे में बताया जा रहा है तीनों पैराग्राफ, तीनों स्टेंजा में। तो पहले में उसे किससे प्यार के बारे में बताया गया है, पहले में उस स्टेंजा में उसे अन्न से प्यार के बारे में बताया गया है, दूसरे स्टेंजा में उसको क्या, विजन के बारे में, ठीक है, अकेले एकांत सुनसान से प्यार, और तीसरे स्टेंजा में उसको किससे पता बताया गया कि प्यार है, उसको नदी से बहुत प्यार है। तो आपको आशा करती हूँ बच्चों कि ये भावार्थ आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर भावार्थ अच्छे से समझ आया तो वीडियो को लाइक कर लें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे आपको क्लास सिक्स के सभी वीडियो आपको हम प्रोवाइड करेंगे। और यदि आपको ये सारे भावार्थ और क्वेश्चन आंसर टेक्स्ट के रूप में चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट www.education4india.com की वेबसाइट पर जाकर इसे टेक्स्ट के रूप में भी प्राप्त कर सकते हैं। ओके, और अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।